अस्सलाम वालेकुम my students and my viewers. तो आज मैं एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो स्टूडेंट्स एंड my viewers, पिछली हमने वीडियो में देखा था कि यूट्यूब का चैनल कैसे बनाना है। अब इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे हमने अपने यूट्यूब के चैनल को कस्टमाइज़ करना है और इसकी सेटिंग्स को चेंज करना है। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने यहाँ पर अपना काम छोड़ दिया था सेटिंग्स में, इन सेटिंग्स में और इस सेटिंग में फ़र्क क्या है ये भी हम देखने वाले हैं। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले किसी ने अगर मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी कि चैनल कैसे बनाना है यूट्यूब का, ऊपर आए वाले बटन पर क्लिक करके चेक कर ले। और अब अपना काम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास सेटिंग में आता है अकाउंट। अकाउंट में आपके पास आ रहा होगा पहला जो ऑप्शन है वो योर चैनल। इधर आप अपने चैनल की स्टेटस एंड फीचर्स चेंज कर सकते हैं, न्यू चैनल बनाना है वो भी बना सकते हैं और एडवांस सेटिंग भी चेक कर सकते हैं। अब देखिए, जब मैंने क्लिक किया स्टेटस एंड फीचर पे तो मुझे इस पैनल पे ले आया है जो कि हमने पहले इधर खोला हुआ है, तो अभी मैं इसको क्रॉस कर देता हूँ। अब आता है एडवांस सेटिंग। इसमें क्या है, इसमें ये आपकी यूज़र की आईडी दिखा रहा है, चैनल की आईडी दिखा रहा है। अगर आपने अपना चैनल मूव करना है या डिलीट करना है वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ओके, तो ये हमारे पास एक इजी मेथड हो गया चैनल को डिलीट और मूव करने का, जो कि एडवांस सेटिंग में है। अब उसके बाद हमारे पास आता है गूगल अकाउंट। जो आपने गूगल अकाउंट बनाया हुआ है जिसके साथ एक कनेक्ट है आपका यूट्यूब का अकाउंट, वो ही आपको इधर से दिखा देगा। और अगर आपकी कोई मेंबरशिप है तो आप प्रीमियम मेंबरशिप भी ले सकते हैं। ओके, दूसरा ऑप्शन आता है हमारे पास नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशंस में आपको ये वाले ऑप्शन से दिखाएगा। इसमें ये क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि जब आपका चैनल जो आपने सब्सक्राइब किया हुआ है, जो भी चैनल, उनकी नोटिफिकेशन आपको आए या ना आए, आपकी जो रिकमेंडेड वीडियोस हैं वो आपके पास नज़र आए या ना आए, आपकी चैनल की जो एक्टिविटी है वो आपको नज़र आए या ना आए, तो ये हर चीज़ इनेबल्ड हुई हुई है। तो मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ इनेबल्ड हो, मुझे हर चीज़ की नोटिफिकेशन दे। ओके, और उसके बाद लिखा है email notification, send me emails about YouTube activity and updates that I request. कि जब यूट्यूब की कोई एक्टिविटी होगी, जैसे वो कोई अपडेट लाते हैं तो मुझे उसकी ईमेल भी आए। ओके, उसके बाद आ रहा है your preferences general product update. जब प्रोडक्ट की कोई अपडेट आएगी, अनाउंसमेंट या रिकमेंडेशन, क्या वो भी आपको शो हो? तो मैंने अभी वो नन पे किया हुआ है कि मुझे शो ना हो। ठीक है, हो सकता है बाय डिफ़ॉल्ट आपका भी नन पे हो, तो आपने अगर ऑन करना है तो आप कर सकते हैं। क्रिएटर अपडेट्स एंड अनाउंसमेंट, इसका क्या मतलब है कि ये क्या आपको टिप्स भेजें या नहीं? तो मैंने किया हुआ है नो, क्योंकि फिर ये बहुत ज़्यादा ईमेल्स भेजते रहते हैं, तो मैंने इनको नो कर दिया है। ठीक है, आप लोगों का भी डिफ़ॉल्ट से हो सकता है नो हो, तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। ओके, देखिए मैंने क्लिक किया और ये अपने आप हो गया ठीक। फिर आता है लैंग्वेज। लैंग्वेज आपने जो भी करनी है वो आप कर सकते हैं। मैं इधर लैंग्वेज चेंज करता हूँ, कोई एक लैंग्वेज पे मैंने क्लिक कर दिया। अब ये लैंग्वेज कौन सी है, ये है कि आपको किस लैंग्वेज में ईमेल आए। ओके, तो ये आपके यूट्यूब के चैनल की लैंग्वेज नहीं है, ये है जो आपको जिस लैंग्वेज में ईमेल आए। ओके, तो ये भी आप अलहदा से चेंज कर सकते हैं। तो मैं वापस इसको इंग्लिश में कर रहा हूँ, हो गया। अब आता है प्लेबैक एंड परफॉर्मेंस, कि आपकी वीडियो में इन्फो कार्ड इस्तेमाल हो या ना हो। जैसे मैं आपको कहता हूँ कि मेरे आई वाले बटन पर क्लिक करें तो वो एक इन्फो कार्ड होता है। ओके, तो क्या वो शो हो? मैं चाहता हूँ शो हो। और दूसरा ऑप्शन आता है कि क्या आपके चैनल पे सबटाइटल शो हो? मैंने कहा जी शो हो। और अगर आप चाहते हैं कि ऑटो जनरेटेड भी हों, अगर अवेलेबल हैं, तो वो भी आप इनेबल कर सकते हैं। मैंने इनेबल कर दिया, ठीक है। और उसके बाद इस चीज़ को आप छोड़ दें, ये ऑटो रिकमेंडेड पे ही बेस्ट है। ओके, लेकिन अगर आपने इसके बारे में देखना है तो आप क्वेश्चन मार्क पे जाके देख सकते हैं। फिर आता है प्राइवेसी। प्राइवेसी पे आप लोग अपनी चीज़ें चेक कर सकते हैं, जैसे है कि keep all my playlist saved and private, कि जो मेरी प्लेलिस्ट है वो सेव्ड हो और प्राइवेट हो। ओके, तो मैं चाहता हूँ ऐसा हो। और जो भी मेरी सब्सक्रिप्शन है वो भी प्राइवेट हो, मैंने कहा ओके प्राइवेट हो। उसके बाद आता है कनेक्टेड ऐप्स। अगर आपने कोई ऐप कनेक्ट की है यूट्यूब से तो वो आप कर सकते हैं। जैसे इधर बहुत सारी ऐप्स आ रही हैं गेम्स की, PUBG, PUBG mobile, Knives Out, Riot Games etcetera etcetera, ये आप सारी कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, फिर आता है बिलिंग एंड पेमेंट। अगर आपने यहाँ पर अपनी बिलिंग इन्फॉर्मेशन देनी है तो आप दे सकते हैं। ओके, और एडवांस सेटिंग अभी हमने देख लिया है। तो ये तो हमारे पास हो गया यूट्यूब की ये वाली सेटिंग्स। अब आ जाते हैं कि चैनल के डैशबोर्ड पे जो सेटिंग्स है वो क्या चीज़ है। उनमें सबसे पहले आता है जनरल में कि आपकी करेंसी किस यूनिट में हो। आप रुपीज़ में चाहते हैं, इंडियन रुपी में चाहते हैं, या आप पाउंड्स में चाहते हैं, किस में चाहते हैं। तो मैंने यूएस डॉलर रखा हुआ है तो पहले से ही ठीक है। फिर आता है चैनल, सेकंड ऑप्शन, उसमें आपके चैनल का नाम दिखाएगा। आपने कंट्री ऑफ रेजिडेंस अगर दिखानी है तो आप वो भी दिखा सकते हैं। और ये आपके चैनल के कीवर्ड्स होंगे। ये कीवर्ड्स आपकी मदद करेंगे आपके चैनल की एसईओ के लिए। बहुत बड़ा एसईओ का कोई टेक्निक नहीं है, लेकिन ये छोटी-छोटी चीज़ें भी आपके चैनल के लिए बहुत मायने रखती हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई टाइगर मैन गेमिंग सर्च करे तो उसको मेरा चैनल ज़रूर नज़र आए, ठीक है। तो ये आप अपने चैनल के इधर आप अपना टैग दे सकते हैं। ओके, ऐसे ऐसे टैग जब भी कोई सर्च करे तो आपका चैनल आए ऊपर, ठीक है। आप अपने दिमाग से सोच के टैग्स इधर दे सकते हैं। फिर इधर ही हमारे पास दूसरा मेन्यू आता है एडवांस सेटिंग। ये है कि do you want to set your channel as made for kids, कि क्या आपका चैनल किड्स के लिए है या नहीं। ये ऑप्शन आप इधर ही सेलेक्ट कर सकते हैं कि ये चैनल किड्स के लिए है, मैं किड्स के लिए अपलोड करता हूँ, या नहीं ये चैनल किड्स के लिए नहीं है, मैं किड्स के लिए अपलोड नहीं करता। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप लोग I want to review this setting for every video पे क्लिक करे रखें, क्योंकि जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो जब ये आपसे ये वाले ऑप्शन पूछेगा तो उसमें एक तीसरा ऑप्शन होगा कि ये किड्स के लिए नहीं है, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि लोग 18 साल से ऊपर के हों, ठीक है। तो वो वाला ऑप्शन जो है वो तभी आएगा जब आप वीडियो अपलोड कर रहे होंगे और जब आपका इस तीसरे ऑप्शन पे इनेबल्ड होगा, ठीक है।
उसके बाद आता है फीचर एलिजिबिलिटी। इसमें है कि आपकी वीडियोस अपलोड हों, आपकी प्लेलिस्ट हों और हर चीज़ वो इनेबल्ड है, ठीक है। तो ये है कि आप अपनी वीडियोस को पंद्रह मिनट से ऊपर बना सकते हैं और थंबनेल भी दे सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। तो ये एलिजिबल हैं आप इसके लिए। ओके, अपलोड डिफ़ॉल्ट्स कि जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करें तो डिफ़ॉल्ट पे क्या चीज़ लिखी हो, जैसे मैं इधर लिख देता हूँ हाई, तो जब भी मेरी कोई वीडियो अपलोड होने लगेगी यहाँ पर हाई ज़रूर लिखा होगा, ठीक है। तो ये आप चेक कर सकते हैं, इधर आप टैग्स दे सकते हैं, विजिबिलिटी और हर चीज़। फिर आता है परमिशंस कि इसके कौन कौन से ओनर्स हैं वो आप देख सकते हैं, और अगर आपने किसी को ओनर बनाना है वो भी आप इनवाइट कर सकते हैं। ओके, फिर आता है कम्युनिटी, आपके मॉडरेटर्स, अप्रूव्ड यूज़र्स और हर चीज़ जो आपके ग्रुप के मेंबर्स हैं वो यहाँ पर आपको शो होंगे जो आपके चैनल को चला रहे हैं। ओके, और डिफ़ॉल्ट ये है कि कमेंट आपकी वीडियो पे कैसे हैं, सारे कमेंट हैं या कमेंट वो आए जिनको आप रिव्यू कर लें, या कमेंट आई ना, या ऐसे कमेंट ना आए जो पोटेंशियली इनअप्रोप्रिएट हो, मतलब जो ठीक ना हो थोड़े थोड़े, तो वो ना आए। तो अब इसी पे है तो इट्स ओके. और डिस्कशन टैब पे सारे आए, ठीक है, हो गया। और जब रिव्यू के लिए हो तो उसके लिए भी आप चेक कर सकते हैं, इधर आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। मेरा भी नहीं है, मैं नहीं चाहता इसको क्लिक करना। फिर आता है एग्रीमेंट। इधर एग्रीमेंट में आपको कुछ शो नहीं होगा इतना, बस यही होगा कि जितनी भी सर्विस है वो सारी यूट्यूब की टर्म्स ऑफ सर्विस है। ओके, तो यहाँ पर आपका कोई काम इधर है ही नहीं। तो ये था हमारे पास आज की वीडियो का टॉपिक कि ये वाली सेटिंग्स क्या होती हैं और ये वाली सेटिंग्स क्या होती हैं। ये आपके पूरे चैनल की सेटिंग होती हैं जिस पे आपका चैनल चल रहा है, और ये आपके डैशबोर्ड की सेटिंग्स हैं, आपके जो वीडियोस हैं ये उनकी सेटिंग्स हैं। ओके, इसमें पूरे चैनल की सेटिंग्स नहीं आती। ओके, तो ये था डिफरेंस और यही इंपॉर्टेंस थी इनको चेंज करने के लिए। अगर आप इनको चेंज नहीं करेंगे, कस्टमाइज़ नहीं करेंगे, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी यूनिट्स किस उसमें हैं, आपके अपलोड डिफ़ॉल्ट्स आपको कैसे पता चलेगा। अब देखें आपको कितनी आसानी होगी अगर आप पहले से अपलोड डिफ़ॉल्ट्स में हर चीज़ लिख लें और बाद में आपको थोड़ी सी कस्टमाइजेशन करनी पड़े। अगर आपको इस चीज़ का ना पता होता तो आप हर वीडियो में बार बार लिखते, बार बार लिखते, और फिर आप लोग इस चीज़ से आहिस्ता आहिस्ता तंग आ जाते कि मुझे बार बार लिखना पड़ा और आपका टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता। ओके, तो ये हमारे पास एक बहुत ही अच्छा है हमारे पास ऑप्शन है। तो students and my viewers, I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को बहुत यूज़फुल लगी होगी और यूट्यूब का चैनल अब प्रोफेशनली बनाना आप लोगों को आ गया होगा। तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें, बेल आइकन दबाना मत भूलें और प्लीज़ मेरी वीडियोज़ को शेयर करें ताकि जिसने भी इस तरह की नॉलेज लेनी है वो सीख सके। ओके, तो स्टूडेंट्स एंड माय व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़।